हेलो फ्रेंड्स, आज तो आपको देख के ही पता चल गया होगा हम क्या बनाने वाले हैं। मुंबई स्टाइल वड़ा पाव। अब ये मुंबई स्टाइल है या नहीं वो आप बताएँ, मेरे स्टाइल से तो ज़रूर है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इनको। तो सबसे पहले हम बैटर बना लेंगे। उसके लिए मैंने बेसन ले लिया है और इसमें सारे मसाले डाल लेंगे, हींग, जीरा, नमक और मिर्च। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। आपको जितना चटपटा चाहिए उतनी मिर्ची डालें इसमें। पर ध्यान रखें कि इसकी फिलिंग में भी ये सारे मसाले होंगे, तो उसी हिसाब से लें मसाले आप। और अब इसका हम पकोड़े जैसा बैटर बना लेंगे, रनिंग बैटर, ये देखिए। और इसे एक बार अच्छे से आप विस्क कर लें, हाथों की मदद से अच्छे से फेंट लें ताकि ये फ्लफ़ी हो जाए। अब ये मेरे पास सैंडविच मसाला तैयार है। नॉर्मली बनाया, उबले हुए आलू को प्याज का तड़का देके, हींग, जीरा, राई और प्याज का तड़का देके उबले हुए आलू डाल दिए और सारे बेसिक मसाले डाल लिए इसमें, नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया, आमचूर पाउडर, ये सारे मसाले डाल के हमने ये सैंडविच मसाला तैयार कर लिया। तो इसकी हम छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। अब ये तेल मैंने गरम करने रख लिया है। इसी में से गरम-गरम तेल हम थोड़ा बैटर में डालेंगे और बैटर को अच्छे से विस्क करेंगे जब तक कि वो फ्लफ़ी नहीं हो जाता। फिर हम जो हमने बॉल्स तैयार करके रखी थी ना, उसको बैटर में डिप करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इनको फ्राई करेंगे। ध्यान रखें ऑयल फुल हॉट होना चाहिए और फ्लेम मीडियम होनी चाहिए। तो एक बार ये एक तरफ से फ्राई हो जाए फिर हम इनको पलटेंगे और अलटते पलटते हुए इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। आपके कमेंट आते हैं ना फ्रेंड्स तो हमें बहुत अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है। तो बस इसको अब थोड़ी देर हम जारे पे रखेंगे फ्राई होने के बाद, जिससे ऑयल सेपरेट हो जाए। ऐसे ही हम बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। और जो बैटर बचा है ना, उससे अब हम ऐसे पकौड़ी निकाल लेंगे। इनको भी अच्छे से कुरकुरी फ्राई कर लेंगे। तो अब इन पकौड़ी को हम पहले ठंडा करेंगे, फिर हम इनको मिक्सी जार में डालेंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स, बहुत चटपटे बनते हैं। अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा जीरा पाउडर डाल लेंगे, हींग डाल लेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे।
अब ये मैंने वड़ा पाव वाली पाव ले ली है, ये छोटी आती है। तो इस पर पहले हम ग्रीन चटनी लगाएंगे। इसकी recipe मैं आपसे पहले शेयर कर चुकी हूँ फ्रेंड्स कि इसको कैसे हम महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं बिना पकाए। तो आप मेरा वो वीडियो भी देख लें। अब इसके ऊपर हम वो मसाला स्प्रिंकल करेंगे जो अभी हमने बनाया था पकौड़ी से, और सेंटर में हम वड़ा रखेंगे और प्रेस कर लेंगे इसको। तो बस अब ये हमारा चटपटा वड़ा पाव तैयार है। आप चाहे तो इस पर प्याज रख लें या भुनी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इतना चटपटा नहीं खाती, इसलिए मैंने इतना ही बनाया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें, और आप भी इसे ऐसे आसानी से घर पे बनाएं और इन्जॉय करें। Thank you.